It's full, it's down the ground.
Cricket की खबरों के लिए India TV cricket YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार, india tv cricket पर आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी, मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी वैभव भोला। team india अपना जो गेम है वो खेल चुकी है और अब बारी आएगी बॉलिंग की और इंग्लैंड के बल्लेबाजों की बल्लेबाजी करने की। लेकिन स्कोर जो स्कोर बोर्ड पे नजर आ रहा है वो है 317 पे 5। वैभव, सबसे पहले तो बधाई हो आपको, इतना ही प्रिडिक्ट किया था आपने, 317 रन ज्यादा हो गए।
मैंने 300 और 325 300 और 325 के बीच में प्रेडिक्ट किया था कि आपको देखिए इस स्कोर को भी मैं सेफ स्कोर मानूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि इंडियन टीम ने बहुत ज़्यादा स्कोर बना दिया, क्योंकि देखिए आपने अंत में देखा कि किस तरीके से Krunal Pandya और KL Rahul जब इन दोनों ने बल्लेबाजी की तो जो इनका पार्टनरशिप था उसने कितनी आसानी से जो रन को बहुत तेजी से बनाया।
हाँ, अभी ये स्कोर कैसे देख रहे हैं आप? KL Rahul ने
दोनों के बीच मिलकर 112 रनों की साझेदारी हुई, वो भी सिर्फ आखिर के अगर मैं आपको बताऊं 9.3 ओवर में, यानी कि सत्तावन गेंदों में इन्होंने 112 रन बनाए। तो इससे एक क्लैरिटी मिलती है आपको कि यहाँ पर बल्लेबाजी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। शुरुआत में ज़रूर जो गेंद थी थोड़ा बाउंस आपको देखने को मिला, आपको स्विंग भी देखने को मिली, जिससे थोड़ी सी भारतीय खिलाड़ियों को परेशानी भी हुई, लेकिन आखिर में इन दोनों ने दिखाया कि बल्लेबाजी की जा सकती है और बल्लेबाजी कैसी करनी होगी ऐसे विकेट पे। अगर इंडियन टीम की आज मैं बात करूं, श्रेयस अय्यर को छोड़ दे तो जितने भी बल्लेबाज थे, थोड़ा रोहित शर्मा का भी थोड़ा रोहित शर्मा का भी ऑफ डे था।
अनलकी रहे, हाँ,
उसके अलावा Shikhar Dhawan शतक से चुके, 98 बनाए, कप्तान virat kohli भी शतक से चुके।
अर्धशतक,
मतलब मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था जो 500 दिन का सूखा है वो आज खत्म जरूर होगा। और जो मेरी प्रिडिक्शन थी ज्योत्सना को वही थी, मेरी प्रिडिक्शन भी थी।
इकतालीस पारियों का सूखा। और वैभव ने प्रिडिक्शन भी यही किया था। इन्होंने मुझे आ, क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि शायद ये बोलेंगे तो कहीं वो अनलकी ना हो जाए, जनरली ऐसा होता नहीं है।
जी जी जी
वैभव ने मुझे एक व्हाट्सएप पे मैसेज किया था जब हम प्री मैच आपसे मिले थे कि virat kohli आज शतक मार सकते हैं, मार सकते नहीं मारेंगे, ये ये इन्होंने लिखा था।
मारेंगे, लेकिन ये प्रिडिक्शन आज फिर मेरी थोड़ी सी अधूरी रहेगी। और जिस देखिए 55 पे जिस समय virat kohli लग रहे थे वो आज मतलब ऐसा लग रहा था कि virat kohli अंदर से शायद ना पूरी तरीके से तैयार होकर आए, एक दो घंटे अंदर बैटिंग करके आए हैं।
Maybe better luck next time.
हाँ। पहली गेंद पर ही आके उन्होंने इतना शानदार शॉट खेला, दूसरी गेंद पे भी बहुत अच्छा नजर आए। तो आज virat kohli जितना भी चाहे आदिल रशीद के खिलाफ हो, चाहे इंग्लैंड के स्पिनर्स हो, तेज गेंदबाज हो, उनको किसी भी गेंदबाज के सामने मुझे आज ज्यादा दिक्कत नहीं मिली नजर आई। और जो उनका शॉट है, पसंदीदा शॉट है, जो फ्लिक करते हैं, विप करते हैं गेंद को, देखिए आज तो उसी पे वो आउट हो गए, तो वो थोड़े से अनलकी रहे, वरना वो गेंद को जब भी इस तरीके से शॉट्स virat kohli मारते हैं सीधा बाउंड्री पार जाता है और उनको छह रन मिलते हैं। तो आज मैं थोड़ा सा निराश रहा कि शिखर का शतक नहीं हुआ, विराट का शतक नहीं हुआ।
शतक नहीं हुआ,
और ज्योत्सना देखिए एक समय तो जो फॉलो ऑफ विकेट्स हुआ 169 पे virat kohli गए, 187 पे श्रेयस अय्यर गए, हार्दिक Shikhar Dhawan गए 197 पे, हार्दिक पांड्या गए 205 पे, यानी 169 से लेकर 205 तक आपने हर 10-15 रन में एक विकेट अपना गवाया।
ऐसा लग रहा था। हाँ, पांच तक लूज किया।
और 205 पे जब आप पांच हो गए तो मुझे उस समय एक ऐसा लग रहा था कि देखिए अब यहाँ से इंडियन टीम फंस गई है, अगले 10 ओवर में आप ज़्यादा से ज़्यादा 280 बना पाएंगे, 285 तक पहुंच पाएंगे अगर आप शानदार बल्लेबाजी करते हैं तो।
तो
लेकिन आपको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पारी देखने को मिली KL Rahul से कि मैं बात जरूर करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं बात करूंगा Krunal Pandya की।
लास्ट में, और हाँ Krunal Pandya की।
हमने जब चर्चा हुई थी इससे पहले बात की थी कि Krunal Pandya अब तक मीडियोकर खिलाड़ी साबित हुए हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में, लेकिन आज Krunal Pandya ने दिखाया कि देखिए वो जो इंतजार होता है, उस इंतजार ने इस खिलाड़ी को पूरी तरीके से कह सकते हैं पका हुआ प्लेयर बना दिया और आज उस पके हुए खिलाड़ी ने दिखाया कि देखिए वो इतने समय से विजय हजारे का परफॉर्मेंस हो चाहे आईपीएल का परफॉर्मेंस हो, हर जगह का परफॉर्मेंस था, उन्होंने पूरा इकट्ठा किया उस परफॉर्मेंस को और आज उस परफॉर्मेंस को उन्होंने दिखा दिया।
वो विजय हजारे का परफॉर्मेंस देखने को मिला उनका, आईपीएल का परफॉर्मेंस हो, 26 डिलीवरीज में उनका अर्धशतक हुआ और उसके बाद मेरे ख्याल से 50 प्लस रन उन्होंने बनाए हैं।
अट्ठावन रन उन्होंने बनाए, नाबाद रहे, इकतीस गेंदें उन्होंने खेली, सात चौके मारे और दो छक्के मारे उन्होंने।
हाँ,
और शुरुआत से आते देखिए एक सब जब वो आए बैटिंग करने के लिए उस समय इंडियन टीम प्रेशर में थी और KL Rahul के ऊपर उस समय काफी ज्यादा दबाव था क्योंकि उनके रन उस समय भी नहीं आ रहे थे और पिछले चार मैचेस से भी रन नहीं आए थे।
बहुत ही लंबे छक्के थे वो, थी बिल्कुल थी था। शुरू के 15 बॉल तो उन्होंने बहुत आराम से खेले हैं, शायद रन ही नहीं, हाँ ऐसे ही कुछ रन थे,
शुरुआत के पंद्रह बॉलों में शायद उनके दस रन दस रन थे और एक तो चौका जो एज लग के पीछे चला गया था तो वहां से उनको एक बाउंड्री मिल गई थी, लेकिन शुरुआत की दस पंद्रह बॉलों में बहुत ज्यादा कंफर्टेबल नजर नहीं आ रहे थे। एक गेंद शायद उनकी छाती में भी लगी, उसमें भी काफी ज्यादा उनको परेशानी हुई। लेकिन जब एक बार Krunal Pandya आए और उन्होंने जब इंग्लिश के इंग्लैंड के गेंदबाजों पर अटैक करना शुरू किया तो वहां से KL Rahul थोड़े से रिलैक्स हो गए, वो थोड़े से रिलैक्स हो गए कि जब सामने वाली विकेट जब सामने वाले क्रीज पे एक बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी कर रहा हो और तेजी से रन बना रहा हो तो फिर आपको थोड़ा सा और टाइम मिल जाता है अपने गेम को देने के लिए जो केएल ने दिया।
कॉन्फिडेंस आया, हाँ। जिम्मेदारी बढ़ गई।
और फिर हम जानते हैं देखिए केएल जब एक बार सेट हो जाते हैं तो फिर चाहे
एक बार केएल की केएल की पारी भी आप बता दीजिए, उसके साथ ही मेरा सवाल ये कि क्या अब KL Rahul की वापसी हो गई है?
देखिए class KL Rahul की वापसी ओडीआई क्रिकेट में देखिए लीन पैच ऐसे ही खत्म होता है और सबसे ज्यादा मुश्किल यही होता है कि उस लीन पैच को खत्म करना।
वो लीन पैच, जो लीन पैच था वो खत्म हो गया।
देखिए ऑस्ट्रेलिया में हमने आज उनका फुटवर्क बहुत अच्छा नजर आया।
आज उनका फुटवर्क कैसा था?
देखिए जब आप रन बनाते हैं तो आपका फुटवर्क अपने आप ही अच्छा होता जाता है कि जब आप थोड़ा सा शुरुआत में जैसा मैंने आपको ज्यादा कंफर्टेबल नजर नहीं आए, हाँ। लेकिन जब सेट हो गए, फ्लैट छक्का उन्होंने एक मारा, हाँ। मतलब हुक भी शॉट बहुत अच्छे खेले उन्होंने, ड्राइव्स अच्छी लगाई, तो आज बहुत अच्छे रंग में नजर आए। और देखिए ऑस्ट्रेलिया में जब KL Rahul ODI T twenty series खेले थे वहां वो फॉर्म में थे। बहुत अनफॉर्चुनेट रहे कि टेस्ट सीरीज में उनको चोट लग गई और तीन महीने का एक गैप आ गया उनके बीच में, उन्होंने ज्यादा कॉम्पिटिटिव क्रिकेट नहीं खेला।
नहीं खेला,
तो और जैसे ही आप आए सीधा अपने टी ट्वेंटी सीरीज आपकी स्टार्ट होगी, जहां पर इंग्लैंड के जो तेज गेंदबाज थे एकदम से शुरुआत में बहुत तेज गति से गेंदबाजी कर रहे थे, तो आप शायद पूरी तरीके से तैयार नहीं थे इस कमबैक के लिए, इस वापस आने के लिए, तो शायद ज्यादा समय लग गया। बड़े खिलाड़ी हैं, एक दो मैचेस के बाद ही वो कॉम्पिटिटिव क्रिकेट में फॉर्म में आ जाते हैं, लेकिन थोड़ा ज्यादा समय लगा, लेकिन जो समय लिया उन्होंने, देखिए आज जब उन्होंने एंड किया तरतालीस गेंदों पे बासठ रन बनाए, चार छक्के चार चौके उन्होंने मारे।
दुरुस्त आए, चौके,
ये दिखाता है KL Rahul क्यों इतने क्लास है। वो केएल उनके आगे लिखा था उसको मैं कंप्लीट करता हूँ, क्लास, कमाल लाजवाब बल्लेबाज है, मेरे लिए तो हमेशा से रहते हैं
<laughs> क्लास राहुल। अच्छा वैभव, एक बात बताइए, KL Rahul से ही जुड़ा मेरा सवाल, उसके बाद चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
जी।
सवाल ये कि जब इस तरह से कोई खिलाड़ी आ, की परफॉर्मेंस थोड़ा सा हमें देखने को नहीं मिलती है, कह लीजिए लीन पैच चल रहा होता है, स्ट्रगल कर रहा होता है, ड्राई पैच चल रहा होता है, तो क्या उसको अपनी क्वाड का हिस्सा बनाना जरूरी है?
स्ट्रगल करता है वो,
क्या हम उसे जिस तरीके से विजय हजारे टूर्नामेंट हुआ, इस तरह के टूर्नामेंट में वापस भेजें ताकि उसे खेलने का मौका मिले। क्वाड में क्या होता है, आपकी परफॉर्मेंस आती नहीं, आपको खेलने का बहुत ज्यादा मौका मिल नहीं पाता है।
देखिए, अगर आपका एक खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा और आप सोच रहे हैं कि यार इसको मुझे प्लेइंग इलेवन में नहीं खिलाना, लेकिन वो खिलाड़ी बहुत अच्छा है और उस समय डोमेस्टिक क्रिकेट भी नहीं चल रहा, तो आप उसको टीम के साथ ही रखिए। देखिए, मैं सुन रहा था कि हार्दिक पांड्या टेस्ट सीरीज में इंडियन टीम के साथ ट्रैवल किए थे, और ये क्लियर था कि शायद वो टेस्ट सीरीज का हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन फिर भी उस दौरान उनकी जो गेंदबाजी कोच थे भरत अरुण ने उनकी गेंदबाजी के ऊपर काम किया, उनके बैक के ऊपर काम, बिल्कुल बहुत ज्यादा टाइम मिलता है जब आपका नेट सेशन होता है, मैच से ठीक पहले दो तीन दिन का जो नेट सेशन होता है और जो खिलाड़ी नहीं खेल रहे होते तो आपके पास टाइम होता है उसके ऊपर काम करने के लिए, उसकी गेंदबाजी पे काम करना, उसकी बैटिंग पे काम करना, उसकी फील्डिंग पे काम करना और उसकी फिटनेस पे काम करना।
नहीं होंगे, इतना टाइम मिलता है क्या?
तो ये जो इंडियन टीम का माइंडसेट है कि अगर हमारा कोई खिलाड़ी चोटिल भी है या कोई अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा तो हम उसको साइडलाइन नहीं करेंगे, हम उसे और ग्रूम करेंगे, जिस चीज जिस एरिया में उसको प्रॉब्लम हो रही है हम उसके ऊपर ज्यादा काम करेंगे।
वीकनेस है।
देखिए, KL Rahul के ऊपर भी जरूर काम हुए होंगे पिछले तीन चार दिन में कि जब आप कल पुणे, परसों इंडियन टीम पुणे पहुंच गई थी, परसों भी इंडियन टीम ने प्रैक्टिस की, कल भी इंडियन टीम ने प्रैक्टिस की, तो जो बल्लेबाजी कोच होंगे कप्तान virat kohli, रोहित शर्मा, इन सब ने केएल को समझाया होगा, केएल से बात की होगी कि देखिए आपकी क्या जो प्रॉब्लम हमें ये नजर आ रही है, आप उस पर और बेहतर काम करेंगे तो आपको रिजल्ट्स मिलेंगे।
पुणे पहुंची थी,
और आज फिर हमने देखा कि KL Rahul आज जो आए पांचवें नंबर पे बल्लेबाजी करने हैं।
बिल्कुल,
जैसे मैंने आपको बताया था कि KL Rahul को एक नया रूप दिया गया, एक फिनिशर का रूप, तो आप फिनिशर के रूप में KL Rahul को 100 में से 100 मार्क्स मिलने चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
और आज से नहीं, जब से उन्होंने इस भूमिका को संभाला है वो तब से कंसिस्टेंटली इस फॉर्मेट में ओडीआईज में नंबर पांच पे रन बनाते आ रहे हैं।
मतलब ये कहें कि ओडीआई में देखिए, टी ट्वेंटी में ना आपको वक्त नहीं मिलता है संभलने का कि आप बॉल को इंतजार कराएं, आप थोड़ा स्लो खेलें, इतना वक्त नहीं मिलता।
तो टाइम नहीं मिलता आपको ज्यादा।
लेकिन ओडीआई एक अच्छा मौका है, तो ये ओडीआई भी उनके लिए लकी साबित रहा, प्लस जो प्लेयर सामने खड़ा था Krunal Pandya, वो भी लकी साबित रहा, कॉन्फिडेंस भी मिला और उसके बाद फिर गेम आपका ए वन हो गया।
बिल्कुल जी बिल्कुल, जब आपको थोड़ा सा टाइम मिल जाता है सेट होने का, देखिए टी ट्वेंटी में क्या होता है, अगर टी ट्वेंटी में आप दस गेंद खेल लेंगे फिर आप ऑटोमेटिकली काफी दबाव में आ जाते हैं, क्योंकि फिर आपको अगली दस गेंदों में कोशिश आपकी यही रहती है कि उन अगली दस गेंदों में आपको तीस रन बनाने हैं, तभी जो आपका स्ट्राइक रेट है वो जाके बढ़ता है। तो टी ओडीआईज में ऐसा नहीं होता। ओडीआईज में आपको पता होता है कि अगर आपने शुरुआत में दस गेंदें ले भी ली, दस गेंदों में ज्यादा रन नहीं बने, तो अगली चालीस गेंदों में आप वो साठ रन बना सकते हैं, आप वो सत्तर रन बना सकते हैं।
नहीं बना।
क्योंकि आप जितनी ज्यादा गेंदें खेलते खेलेंगे और जब डेथ ओवर में गेंदबाजी होती है तो आपको पता होता है कि पावर प्लेस भी रहेंगे, आपको स्ट्राइक चौके छक्के मारने के ज्यादा मौके मिलेंगे। और वही हमने देखा। देखिए
और लास्ट के पांच ओवर की बात करें तो कुछ ऐसा ही रहा मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट 65 प्लस रन बनाए।
देखिए आखिरी जिस तरीके से मैंने बताया कि आखिरी सत्तावन गेंदों पे 112 रन आए हैं और ज्यादा जो रन और आए हैं वो आखिरी के पांच ओवर्स में आए हैं।
पांच ओवर में ऑलमोस्ट 67।
तो इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि जो बल्लेबाज सेट हो वो कभी भी अपना विकेट थ्रो करके ना जाए डेथ ओवर्स में, क्योंकि डेथ ओवर्स में हमने हमेशा देखा है कि जो रन है वो तेजी से आते हैं।
बिल्कुल।
एक परेश वयास परेश वयास लगातार हमारे साथ जुड़ते हैं।
और फेसबुक पे क्या हमारे व्यूवर्स जुड़े हैं?
गुड इवनिंग एक तो हम दोनों को कह रहे हैं।
गुड इवनिंग प्रवेश जी।
सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि Gabbar is back isn't it. जी बिल्कुल, गब्बर फॉर्म में वापस आ गए हैं।
बिल्कुल
थोड़ा सा लीन पैच उनका भी रहा जिस तरीके से KL Rahul का रहा, हालांकि ऑस्ट्रेलिया में भी बहुत ज़्यादा अच्छा शिखर ने नहीं किया था, लेकिन ओडीआईज में जब ओपनिंग की बात आती है तो शिखर रोहित की जोड़ी बहुत कामयाब पिछले काफ़ी सालों से रही है और Shikhar as a ODI batsman तो काफ़ी कामयाब रहे हैं। मेरा हमेशा ये मानना होता है कि शायद टी ट्वेंटी क्रिकेट में शिखर की जगह नहीं बनती, लेकिन ओडीआईज में वो रॉक सॉलिड है। बस आपको ये देखना होगा कि अगले दो साल में जब Shikhar Dhawan ऑलमोस्ट थर्टी एट के हो जाएंगे, टी ट्वेंटी जब आपका दो हज़ार तेईस का वर्ल्ड कप होगा, क्या तब शिखर वहां पे उसमें फिट होते हैं कि नहीं।
होते हैं, क्योंकि जो, जो रेस है वो बहुत लंबी और खिलाड़ी पीछे बहुत आ रहे हैं।
फिर और ज्योत्सना इन्होंने ये भी पूछा है कि is it sufficient total to defend.
हाँ,
देखिए इसका सवाल भी मैंने जब हम ज्योत्सना से पहले मैं बात कर रहा था तो मैंने दिया कि देखिए बहुत सेफ सिचुएशन में इंडियन टीम, थोड़ा सा आप ये कहेंगे सेफ से शायद एक पॉइंट आप और ज्यादा दे दें कि आप इस सब थोड़ा सा आप कह सकते हैं सेफ से आप थोड़े स्ट्रांग जोन की तरफ में, अगर कोई बीच में ज्योत्सना आपको वर्ड अगर मिल रहा तो थोड़ा सा ढूंढ के लाइएगा कि सेफ और स्ट्रांग के बीच में
सेफ सिचुएशन है ये। हाँ, इंटरमीडिएट। देखिए डिस्टिंक्शन तो नहीं है, पास हो गए हैं, पा, पास से ऊपर एवरेज है, डिस्टिंक्शन होता है 75 प्लस,
नहीं डिस्टिंक्शन देखिए डिस्टिंक्शन होता है सिक्सटी प्लस सेवेंटी फाइव प्लस, तो सेवेंटी फाइव देखिए आपने हंड्रेड आपने हंड्रेड में हंड्रेड तो नहीं बनाए, लेकिन आप सत्तर के आसपास पहुंच गए हैं, डिस्टिंक्शन के आसपास ही है, मतलब आप अब इतनी आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, और वो भी तब जब आपके पास छह गेंदबाजी ऑप्शन है।
बिलो डिस्टिंक्शन है, नहीं ठीक है, बिलो डिस्टिंक्शन है।
लेकिन ज्योत्सना एक चीज और भी है कि उन छह गेंदबाजों में से एक कुलदीप यादव हैं जिनका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा आपने लो किया हुआ है आपने पिछले काफ़ी समय से।
आज हाँ। हाँ हाँ।
Krunal Pandya का आज डेब्यू है, प्रसिद्ध कृष्णा का भी डेब्यू है, यानी आप मान के चलिए आपके पास तीन गेंद ऐसे, तीन गेंदबाज ऐसे हैं जो एकदम ठीक है कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस में होंगे, जो भुवनेश्वर कुमार, हार्दिक पांड्या, शार्दुल ठाकुर हैं, लेकिन जो अगले तीन गेंदबाज हैं उनको कहीं इंग्लैंड अगर उनके पीछे पड़ गई तो फिर आप मान के चलिए तीस ओवर आपको करवाने मुश्किल हो जाएंगे, तीस या पच्चीस ओवर जो भी करवाने होंगे वो मुश्किल पड़ जाएंगे।
हाँ। हाँ। भारी पड़ जाएंगे। अच्छा, इसके अलावा जैसे हमने देखा है कि जितने भी डेब्यूटेंट खिलाड़ी हैं, जिस भी फॉर्मेट में उन्होंने डेब्यूटेंट किया, बहुत अच्छा प्रदर्शन उनका रहा है, तो प्रसिद्धा कृष्णा से भी हम यही उम्मीद करें?
जी बिल्कुल उम्मीद करेंगे। और डेब्यू खिलाड़ी की आपने बात की, देखिए मैं टीवी पे इस समय तस्वीरें देख रहा हूँ, आज जो डेब्यू डेब्यू था आज उनका भी डेब्यू हुआ है Krunal Pandya का।
हाँ, Krunal Pandya का अर्धशतक के साथ।
और कुछ समय जैसे हम जानते हैं एक महीना पहले या डेढ़ महीने पहले उनके फादर की डेथ हुई है, तो उस समय काफ़ी ज़्यादा वो इमोशनल थे, और आज हमने देखा जब उन्होंने अपना अर्धशतक पूरा किया तो वो भी रो रहे थे, आपके हार्दिक पांड्या भी रो रहे थे, तो वो बहुत ज़्यादा इमोशनल मोमेंट था।
हार्दिक हार्दिक भी रो रहे थे।
अब इसको हम आगे बढ़ते हैं, देखिए प्रसिद्ध कृष्णा के पास भी एक अच्छा मौका है क्योंकि आपके पास स्कोर है टू डिफेंड, ऐसा नहीं है कि इंडियन टीम ने दो सौ सत्तर अस्सी रन बनाए जो आप डिफेंड ना कर पाएँ, तो आपके पास डिफेंड करने के लिए अच्छा स्कोर है, बस अब आपको अपनी लाइन लेंथ पे अच्छा काम करना होगा, क्योंकि हमने अब देखा कि जैसे जैसे विकेट थोड़ी सी पुरानी हुई है तो इस पर रन बनाना थोड़ा सा और आसान होता गया एज कंपेयर टू जब इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी करने आई थी। तो अब आपके गेंदबाजों को ज़्यादा थ्रो नहीं करना। एक डिसअपॉइंटमेंट मेरे लिए काफ़ी समय से ये लग रहा है कि जो श्रेयस अय्यर हैं, वो अपनी विकेट का वैल्यू नहीं कर रहे। वो मतलब जो जब भी आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए वो अपने ग्लैमरस शॉट शॉट्स वो ग्लैमरस शॉट्स मारने के चक्कर है।
टी ट्वेंटी में भी देखा था हमने ये,
जिस तरीके से आपको याद होगा हम पहले ही बात करते हैं कि वो कई शॉट्स मारते हैं वो मतलब छक्का मारते हैं ऐसे सर नीचे करके छक्का मारते हैं फिर वो गेंद को भी नहीं देखते।
टी ट्वेंटी में,
तो कुछ ग्लैमरस शॉट्स मारने के चक्कर में श्रेयस अय्यर फंस रहे हैं और आज इंग्लैंड का जो प्लान था उनके साथ जो सामने था ना बहुत तगड़ा प्लान था। लगातार उनको शॉर्ट पिच गेंदबाजी की लगातार उनको शॉर्ट पिच गेंदबाजी की फिर एक आगे गेंद डाली उनका मतलब उन्होंने शॉट मारने मारा कोशिश की लेकिन वो शॉट अच्छा टाइम नहीं हुआ। शायद इतने तरी, अच्छी तरीके से तैयार नहीं थे वो आगे आने के लिए क्योंकि लगातार उनको जो गेंदबाजी थी वो शॉर्ट पिच गेंदबाजी हो रही थी तो अपना विकेट तोहफे में वो दे बैठे।
और अपना विकेट खो बैठे। ए बी नारायण का एक सवाल आपके लिए आया है, उसके बाद मैं आपसे अपना सवाल पूछूंगी।
ये आप भी उसका सवाल जवाब दीजिए ज्योत्सना।
नारायण नारायण कह रहे हैं कि पंत को खेलना चाहिए।
नहीं आप बताइए।
पंत <laughs> अच्छा चलिए मैं ही बता देती हूँ। पंत, अच्छा ये उत्तराखंड वाला फैक्टर तो नहीं आपका?
ये ए बी नारायण के नहीं नहीं वैसे भी मतलब आप आप भी सवालों के जवाब दीजिए।
<laughs> ये कह रहे हैं कि पंत को खेलना चाहिए था, पंत बड़े स्टार हैं और ऐसे ज्यादा मौके देने चाहिए। ए बी नारायण जी, मुझे ऐसा लगता है कि पंत को सफिशिएंट मौके मिले हैं, आपने उन्हें टेस्ट में खिलाया, आपने उन्हें टी ट्वेंटी में खिलाया। अगर टीम अपने एक ऐसे खिलाड़ी को बैक करना चाह रही है जो कप्तान रह चुका है, उप कप्तान रह चुका है, आपने उसे विकेट कीपिंग में उतारा, आपने उससे ओपन करवाया और अब आप उसे एक ऐसी पोजीशन पे खिलवा रहे हैं जहां पे शायद वो बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखा पाएं और जैसा कि वैभव भी कह रहे हैं दिखाते हैं फिफ्थ नंबर पे।
उप कप्तान रह चुके और आगे वाला मैं आप ज्योत्सना मान के चलिए इन फ्यूचर बस ज्योत्सना एंड में आपका क्या आप मान के चल रहे हैं कि इंग्लैंड जीतेगा हारेगा या क्या प्रेडिक्शन है आपकी?
वैभव, मेरा तो वही वाला हाल हो गया है कि मुझे ना बोलना नहीं चाहिए, कभी कभी आपकी ज़बान पे सरस्वती का वास होता है और अगर मैंने बोल दिया और सरस्वती का वास हुआ और कुछ अनलकी हो गया तो अब आप लोग समझ जाइए।
<laughs>
<laughs> मेरे को भी यही लगता है।
टफ मैच मेरे लिए 55% England favourite 45% Indian favourite.
आ, मैं कुछ नहीं कहूँगी, ठीक है।
मैंने एक छोटा सा प्रेडिक्शन कर दिया। अब अब वाइंड अप करिए हम भी थोड़ा सा एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं हम भी चाय पीते हैं।
अब चाय पीने चलते हैं, टी ब्रेक लेते हैं हम लोग। आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस चर्चा का हिस्सा बने, बहुत शुक्रिया। लेकिन मैच खत्म होने के बाद पोस्ट सेशन में हम आपसे एक बार फिर से मुलाकात करेंगे।
अच्छा ज्योत्सना बस आखिरी में मैं ये कहना चाहूंगा साढ़े तीन घंटे एक ऑफिशियल टाइम होता है जिसमें आपको नहीं नहीं चार घंटे नहीं सवा चार घंटे आज इंग्लैंड ने गेंदबाजी की है साढ़े तीन को सवा चार घंटे में आप कन्वर्ट कर रहे हैं।
चार घंटे से ज्यादा चला है, हाँ पैंतालीस मिनट ऊपर।
तो अब आप ये सोचिए कि इंग्लैंड के जो खिलाड़ी उन पर फाइन लगेगा इस पर हम आगे बात करेंगे।
इस पे भी हम चर्चा करेंगे और चर्चा हम इस बात पे भी करेंगे कि अगर इंग्लैंड के खिलाड़ी सारे जल्दी आउट हो जाते हैं तो क्या पता फाइन ना लगे। <laughs> चलिए इसी के साथ हम अपने इस डिस्कशन को यहीं वाइंड अप करते हैं।
नहीं वो तो लगेगा।
आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस चर्चा का हिस्सा बने, बहुत शुक्रिया।
मैदान पर जब विराट का बल्ला चलता है तो खबर बनती है।
और क्रिकेट की हर खबर बताते हैं हम आपको India TV cricket YouTube channel पर, तो जरूर करें सब्सक्राइब और भूलें ना बेल आइकन दबाना। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।